नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त महावीर Green Star चैनल से फिर आपके सामने लेकर आया हूँ एक और अच्छी सी वीडियो। मेरी इस वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन है उस पर क्लिक करें ताकि ताकि आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं। जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को ताकि फ़ायदा सभी लोगों को हो। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो है जो उसका टॉपिक है वो है Environment. Question है वायु प्रदूषण का क्या अर्थ है, इसका एक परिभाषा दें और इसके कारणों पर प्रकाश डालें। ये BA, BBA, BCA, B.Com, BSc सभी क्लास के अंदर Question आता है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। <clears throat> वायु प्रदूषण का अर्थ, <clears throat> प्रदूषकों द्वारा वायुमंडल में घुलकर वायुमंडल के अवयवों की अनुकूलतम मात्रा में परिवर्तन ला देने को वायु प्रदूषण कहा जाता है। अन्य शब्दों में वायु में अवांछनीय कणों या गैसों का होना जो मानव, वन्य जंतुओं, वनस्पतियों, भवनों पर बुरा प्रभाव डालते हैं, वायु प्रदूषण कहलाते हैं। परिभाषा विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कि वायु प्रदूषण एक ऐसी स्थिति है जिसमें बाहरी वायुमंडल में मानव और उसके पर्यावरण को हानि पहुंचाने वाले तत्व सघन रूप से एकत्रित हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। यानी सेकंड के कानून के अनुसार कि वायुमंडलीय संगठकों में मात्रात्मक परिवर्तन अथवा एक या अधिक प्रदूषकों द्वारा बाहरी वायुमंडल में इतनी अधिक मात्रा में प्रवेश की मनुष्य, पादप, प्राणी जगत को हानि पहुंचाए वायु प्रदूषण कहलाता है। संक्षेप में वायु में ठोस द्रव्य गैस रूप में प्रदूषक तत्व इस सीमा या सांद्रता तक मिल जाए जो मनुष्य, जीव जंतु, वनस्पति, संपत्ति के लिए हानिकारक हो। साथ ही प्रदूषक तत्व मानवीय स्वास्थ्य क्षमता के पर विपरीत प्रभाव छोड़े तो उसे वायु प्रदूषण कहा जाता है। वायु प्रदूषण के कारण कौन कौन से हैं? दो कारण है, प्राकृतिक, मानवीय। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम प्राकृतिक कारण कि ज्वालामुखी से निश्चित राख, विभिन्न गैसें, वनों की आग से निकला धुआं, आंधी तूफान से फैले धूलकण, समुद्री लहरों के प्रभाव से उठे वायुमंडल में नमक के कण वायु को प्रदूषित करने वाले प्राकृतिक कारण हैं। विभिन्न कार्बनिक तथा विभिन्न कार्बनिक पदार्थों के जलने, गलने, सड़ने से भी वायु प्रदूषण होता है। <clears throat> सेकंड है मानवीय कारण। सबसे खतरनाक आज के समय में यही है, सबसे ज़्यादा वायु को जो प्रदूषण कर रहा है।
कि तकनीकी सभ्यता के विकास के कारण आज मानवीय क्रियाएं व्यापक और विविध यानी बहुत ज़्यादा होती जा रही है, फैलती जा रही है। ये क्रियाएं अनेक प्रकार के प्रदूषकों को जन्म दे रही है जो वायुमंडल की गुणवत्ता को नुकसान पहुंचा रहे हैं, कम कर रहे हैं। वो निम्नलिखित है। नंबर एक, घरेलू ईंधन उपयोग। कहते हैं घरेलू कार्यों के लिए अथवा दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हमें ऊष्मा व ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। इसके लिए हम लकड़ी उपजे, लकड़ी का कोयला, पत्थर का कोयला, मिट्टी का तेल, गोबर gas, methane, cooking gas, propane, butane gas, diesel, petroleum का उपयोग करते हैं। इनके दहन से carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen cyanide जैसी गैसें उत्पन्न होती हैं और ईंधन के अपूर्ण दहन के फलस्वरूप अनेक हाइड्रोकार्बन और साइक्लिक पायरीन यौगिक उत्पन्न होते हैं। इन सबसे ऑक्सीजन का बड़ी मात्रा में उपयोग होता है, जिससे भी ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। इससे पर्यावरण में असंतुलन पैदा होता है। घरेलू ईंधनों का दहन कुल प्रदूषणों के 16% के लिए जिम्मेदार है, 16%। सेकंड, औद्योगिक क्रियाकलाप। कहते हैं वायु प्रदूषण का घातक जन्म उद्योगों से साथ हुआ है, जो उद्योगों है। औद्योगिक ऊर्जा के लिए कोयला, आणविक विखंडन, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, विद्युत का उपयोग होता है। औद्योगिक चिमनियों, ताप विद्युत घरों से निकलने वाला काला गहरा धुआं प्रमुख प्रदूषक तत्व है। धुएं में carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide जैसी गैसें होती हैं। ईंधन दहन के अतिरिक्त औद्योगिक प्रक्रिया में होने वाले विखंडन तथा घिसाई पिसाई और रंगने आदि से निकलने पर निकले पदार्थ भी पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं। यूं तो सभी उद्योग वायु को प्रदूषित करते हैं, लेकिन बड़े उद्योग जैसे सीमेंट हो गया, रसायन हो गया, उर्वरक, चमड़ा, कागज, सूती वस्त्र, डिस्टिलरी आदि पर्यावरण का बड़ी मात्रा में ह्रास करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। उद्योग से होने वाला प्रदूषण वर्तमान में कुल प्रदूषण का 14% है। चलायमान दहन स्रोत, बस, ट्रक, टेम्पो, कारें, स्कूटर, चलती फिरती छोटी छोटी फैक्ट्रियां हैं जो घूम घूम कर दिन रात प्रदूषण फैला रही है। मोटर वाहन carbon monoxide, nitrogen oxide, hydrocarbon, lead के सबसे बड़े उत्पादक हैं। कार से कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा तीन प्रतिशत निकलती है, जबकि दोपहिया वाहनों से पैंतालीस प्रतिशत।
स्वचालित वाहनों से निकलने वाला नाइट्रोजन ऑक्साइड हाइड्रोकार्बन सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में नाइट्रोजन ऑक्साइड ओजोन एक यौगिक पेरॉक्सिल एसिटाइल नाइट्रेट उत्पादित करते हैं। ओजोन तो श्वसन तंत्र और आँखों को प्रभावित करती है, जबकि पैन पौधों को हानि पहुंचाती है। वर्तमान में दिल्ली में 20 लाख से अधिक मोटर गाड़ियां हैं। मुंबई में पर्यावरण में प्रतिदिन 550 टन प्रदूषक तत्व मिल रहे हैं। अब आता है कृषि संबंधित कार्य कि फसलों में होने वाली विभिन्न बीमारियों की रोकथाम के लिए घातक रसायनों का छिड़काव किया जाता है। छिड़काव के दौरान इन रसायनों की कुछ मात्रा वायुमंडल में सीधे प्रवेश कर जाती है। कुछ घातक रासायनिक खाद्यान्न का अंग बनकर हमारे शरीर में आ जाते हैं। स्थायी प्रभाव वाले अनेक कीटनाशी लंबे समय तक वायुमंडल को प्रदूषित करते रहते हैं, जैसे डीडीटी, बीएचसी, एल्ड्रिन, डीएल्ड्रिन, ऐसे ही कुछ रसायन हैं। इसके अतिरिक्त कृषि भूमि प्राप्त करने के लिए जंगलों को आग लगाने, चरागाह बनाने के लिए जलाए गए पेड़ पौधों से 60 से पैंसठ परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड की उत्पत्ति होती है। मीथेन का 40 प्रतिशत उत्पादन चावल के खेतों, पशुओं द्वारा जैव पुंज के जलने से होता है। नेक्स्ट है खनन कार्य। भाई खनन के कारण खानों के आसपास के वातावरण में धूल के कण, रासायनिक पदार्थ फैल जाते हैं। खनिजों की जड़ाई, खुदाई, चिराई, घिसाई भी धूल कणों के द्वारा वायुमंडल को प्रदूषित करते हैं। नाभिकीय खनिजों के खनन से निकटवर्ती क्षेत्रों में विवरण फैलता है। विलायकों का प्रभाव भी अनेक रासायनिक नमी और वायु के संपर्क में आने उन आने पर और ऊंचे तापमान पर वाष्पित होने लगते हैं। वायुमंडल में फैले फैलकर प्रदूषण का कारण बनते हैं और इस कारण का प्रदूषण, इस प्रकार का प्रदूषण विलायकों द्वारा होता है, जिनका उपयोग उद्योगों द्वारा रसायनशालाओं में किया जाता है। रबड़ पेंट, प्लास्टिक के निर्माण की प्रक्रिया में स्प्रे पेंटिंग, पॉलिश के लिए जिन विलायकों का प्रयोग किया जाता है वे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं। रेडियोधर्मिता यानी आणविक विद्युतकरण, आणविक विस्फोटों, आणविक हथियारों के परीक्षण के दौरान निकलने वाले रेडियोधर्मी पदार्थों से अल्फा, बीटा, गामा विकिरण निकलते हैं, जो वायु को तो प्रदूषित करते ही हैं, साथ ही साथ जीवधारियों के लिए भी बहुत हानिकारक होते हैं। परमाणु कचरे का निपटारा भी वर्तमान में वायु प्रदूषण का कारण बना हुआ है। नेक्स्ट है वातानुकूलित साधनों का प्रयोग।
कि वातानुकूलित साधनों के प्रयोग से भी वायुमंडल प्रदूषित हो रहा है। इन मशीनों से सीएफसी गैस निकलती है और ये मशीनें ऑक्सीजन का बहुत उपयोग करती है। धूम्रपान। धूम्रपान के लिए प्रयोग किए गए हुक्के, बीड़ी, सिगरेट, सिगार आदि से भी वायु प्रदूषण होता है। धूम्रपान से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी पैदा होती है। विकसित देशों द्वारा दान तथा निर्यात। आज विकसित राष्ट्र विकासशील और अविकसित देशों को ऐसी प्रौद्योगिकी निर्यात कर रहे हैं जो पुरानी और घटिया होने के साथ साथ ईंधन की ज़्यादा खपत करती है। ऐसी प्रौद्योगिकी या मशीनों से प्रदूषण फैलता है। कई बार तो रासायनिक और दवाइयों का उनके अपने यहाँ प्रतिबंध होता है और वे उन्हें विकासशील देशों को निर्यात करते हैं, बेचते हैं अथवा दान में भी देते हैं। दान की इस प्रक्रिया में विकसित राष्ट्रों के तो हितों का संरक्षण होता है, लेकिन जहरीला वायुमंडल मिलता है गरीब देशों को, मुल्कों को। नेक्स्ट है दुर्घटनाएं। कि आतंकवादी गतिविधियां, मशीनी त्रुटियों तथा मानवीय गलतियों या चूकों के कारण होने वाली दुर्घटनाओं से भी वायुमंडल प्रदूषित होता है। तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल स्थित रासायनिक उर्वरक बनाने वाली बहुराष्ट्रीय कंपनी यूनियन कार्बाइड के कारखाने से मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ। मिथाइल आइसोसाइनाइड। इस दुर्घटना में ढाई लाख लोग प्रभावित हुए। करीब चार हजार लोग असामयिक मृत्यु का शिकार बने, क्या पता इससे भी ज़्यादा हो। जो जीवित बचे वे आज भी अनेक प्रकार के रोग भोग रहे हैं। छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को यूक्रेन के चर्नोबिल परमाणु शक्ति गृह में हुए विस्फोट से हजारों लोग मौत का शिकार हुए। इसी प्रकार विभिन्न देशों के आयुध भंडारों में अचानक हुए विस्फोटों, होटलों और सर्वसों महानगरों में होने वाले अग्निकांडों से भी वायु प्रदूषित होती है। लास्ट है अन्य कारण, अदर फैक्टर कौन कौन से है? अपशिष्ट पदार्थों के सड़ने गलने, निर्माण कार्यों, उत्सवों में पटाखे, आतिशबाजी, गुलाल, अबीर उड़ाने, वाहनों के चलने से उठी धूल, आग्नेय अस्त्रों के प्रयोग से भी वायुमंडल का प्रदूषण होता है। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन यही समाप्त होता है। इसके जो कारण से मुझे लगता है आपको समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायु प्रदूषण के दुष्प्रभाव, उनका वर्णन करो। ये क्वेश्चन आएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, वायु प्रदूषण के दुष्प्रभावों का वर्णन। तो जय हिंद, जय भारत।